किसान भाइयों राम राम नमस्कार। मैं उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर ज़िले के अनूपशहर के शाहजहाँपुर गांव में हूं और भाई दीपकांत जी मेरे साथ मौजूद हैं। इनके यहाँ मैं फार्म पर हूँ। इनके फार्म पर गन्ने के कई मॉडल हैं जो अपने ये जो ट्रेनिंग करने आते हैं, जो युवक जो खेती किसानी में नए फार्मूले नए गुर सीखना चाहते हैं, उनको सिखाने के लिए यह कई तरह के जो यहाँ गन्ने की फसल के मॉडल हैं, कौन सा मॉडल से क्या लाभ मिल सकता है, क्या मुनाफा मिल सकता है, क्या उत्पादन होता है, यह बुलंद फार्मर डेवलपमेंट ट्रस्ट के तहत यह क्षेत्रीय किसानों को, युवाओं को ट्रेनिंग दे रहे हैं, बहुत कुछ सिखाने का काम कर रहे हैं। इस मॉडल में जो गन्ने के मॉडल इन्होंने कई तरह के तो तैयार किए हैं अपने फार्म हाउस पर, उससे क्या लाभ मिल सकता है और किस तरह से फसल का उत्पादन बढ़ेगा, पूरा वीडियो देखें। नहीं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दें। दोस्तों इस वीडियो का लिंक भी अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि किसानों को इसका लाभ मिल सके और नई तरह से खेती किसानी कर लोग अच्छा मुनाफा और अपना निजी रोजगार खेती किसानी से हासिल कर सकें।
जी सभी के लिए नमस्कार। सबसे पहले मेरा तो ये जो नॉर्मल किसान लगाते हैं, जो अभी परंपरागत खेती करते आ रहे हैं, वो इस हिसाब से मॉडल है ये अभी। ये मैंने एक ही खेत में चार तरह के मॉडल बना रखे हैं। ये 28 इंच पर गन्ने की लाइन है, एक लाइन से लाइन की दूरी 28 इंच है, कूड़ से कूड़ की दूरी 6 से 7 इंच, जो साधारण किसान साधारण तरीके से लगाते हैं खेती। अब मैंने दूसरी दूसरा जो मॉडल तैयार करा है, जो जिससे हम अपनी फसल में आय दोगुनी कर सकते, तो चार फीट में ये चार लाइन गन्ने की, एक लाइन ये हो गई, एक लाइन ये हो गई, इसमें एक फीट का गैप है, फिर दो फीट का गैप है, फिर दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, ये चार लाइन टोटल गन्ने की हैं इसमें एक में, और फिर ये आठ फीट का गैप है जिसमें हम दूसरी फसल ले सकते हैं और गन्ने पर के उत्पादन पर कोई भी प्रभाव किसी भी तरह का नहीं पड़ेगा। ये एक मॉडल हो गया। और गन्ने की क्योंकि इसमें गैप है, हवा का संचार है दोनों तरफ से, सूरज की रोशनी पूरी लगेगी इसके अंदर, इधर से भी दोनों तरफ से, तो इसमें गन्ना मोटा होगा, गन्ने की लंबाई और नॉर्मल गन्नों से ज़्यादा होगी। इसके अलावा इसमें हम कोई भी जैसे हल्दी आठ फीट के गैप में, चारा अपने पशुओं के लिए, या फिर बरसिम, गेहूँ, मेंथा, सब्जियाँ, ये सारी चीज़ें हम करके आय दोगुनी कर सकते हैं। इसके साथ में गन्ने के प्रोडक्शन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। हम इसमें 80 कुंटल से लेकर 150 कुंटल तक का उत्पादन बड़ी आसानी से ले सकते हैं अगर हम गन्ने को अच्छी तरह से देखभाल कर लें। अब इसमें तीसरा मॉडल है दस आठ का। इस दस आठ के में दस फीट का पूरा गैप है ये, आ, एक लाइन एक फीट का गैप, फिर दो फीट का गैप, फिर तीसरी लाइन, तीसरी लाइन के बाद एक फीट का गैप, चौथी लाइन, फिर दो फीट का गैप, पांचवी लाइन, एक फीट का गैप, छठी लाइन, फिर दो फीट का गैप, सातवीं लाइन, एक फीट का गैप, आठवीं लाइन। टोटल ये ये दस आठ का मॉडल है। इसमें भी हम लगभग सौ से डेढ़ सौ कुंटल तक का उत्पादन ले सकते हैं।
इसमें क्या है कि इसमें भी वही सेम आठ फीट का गैप है। आठ फीट के गैप के बाद आठ फीट में हम कोई भी फसल ले सकते हैं दोहरी।
जैसे धान।
जैसे धान इस सीज़न में हम आ, मई की बात कर लें तो मई में हम इसमें धान की फसल ले सकते हैं या कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं या चारा भी लगा सकते हैं।
ये पूर्णतः जैविक चल रहा है।
ये पूर्णतः जैविक तरीके से चल रहा है। इसमें हमने जैविक खाद, जैविक दवाइयाँ के साथ हम इसको पैदा कर रहे हैं।
तो इसमें कितना क्या क्या और सावधानियाँ किसानों को इसमें जो दोबारा दुगनी फसल का उत्पादन लेने के लिए क्या क्या करना चाहिए, किस समय पर कौन से खाद या खरपतवारों को नष्ट करने के लिए क्या क्या इसमें वो देना चाहिए, उसके बारे में बताओ भाई।
सबसे पहले हम इसमें अगर प्रोडक्शन हमें डबल लेना है और फसलों से, तो हमें क्या करना है, जैसे गैप फिलिंग है, अभी इसमें गैप फिलिंग करेंगे हम। जैसे ये गैप है, इसमें गैप आ गया ये पूरा, तो हमें सबसे पहले तरीके ये देखना पड़ेगा कि इसमें ये दो फीट लगभग ज़मीन खाली रहेगी, तो इसमें एक फीट पर है किला आ जाएगा, तो जो हमने खुद उगाया हुआ है। तो पहले ही हमने पौध तैयार कर ली थी, पौध हम यहाँ पर एक पौधा उठाएंगे और यहाँ पर लगा देंगे, गैप फिलिंग कर देंगे।
तो गैप फिलिंग कर देंगे खाली स्थान है।
गैप फिलिंग, हाँ जी, गैप फिलिंग हो जाएगा। तो इसमें जो हमने लाइन से लाइन की दूरी एक फीट और लाइन से लाइन की दूरी दो फीट और किले से किले की दूरी एक फीट का हमने गणित लगाया है। तो टोटल 130 फीट हमने एरिया चौड़ाई में लिया है और 330 फीट लंबाई में लिया है इसका एरिया, जो कि अगर हम देखते तो एक एकड़ पूरा बैठता है ये। तो 330 फीट में जो लाइन है वो पूरा 330 फीट में 330 किले आने चाहिए इसमें। तो
तो इससे कितना उत्पादन हो जाएगा पर बीघा या पर एकड़, और जो परंपरागत जो फार्मूला है उस तरह से गन्ना बोते हैं और इस तरह से गन्ना बोते हैं।
जी इसमें पूरे डबल का फ़ायदा होता है। जैसे अगर किसान सौ साठ कुंटल खेती पहले से कर रहा है, अपना गन्ने में निकाल रहा, पचास से साठ कुंटल बीघे निकालता है, लेकिन हम इसमें ले रहे हैं अस्सी से डेढ़ सौ कुंटल तक, अस्सी से डेढ़ सौ कुंटल तक। अगर हम देखभाल नहीं करते हैं तो इसमें अस्सी कुंटल नॉर्मल आ जाएगा। अस्सी कुंटल से ऊपर लेने के लिए हमें इसमें बहुत सारी चीज़ जैसे कि किले लगाना, गैप फिलिंग करना, ये हमें तरीके बरतने पड़ते हैं। बंधाई में चार चार या पाँच इसमें बंधाई करनी पड़ती और नॉर्मल किसान जो बंधाई करते हैं वो एक या दो बंधाई करके छोड़ देते हैं। इसमें चार से पाँच बंधाई मांगता है ये गन्ना।
गन्ने की ऊंचाई कितनी हो जाएगी, मोटाई क्या हो जाएगी,
इसमें गन्ने की नॉर्मल कम से कम ऊंचाई चौदह फीट होगी, चौदह से हम अठारह फीट तक ले जा सकते हैं इसे।
गन्ने की मोटाई क्या रहेगी इसमें,
गन्ने की मोटाई, गन्ने की मोटाई कैसे बता सकते हैं, वजन बता सकते हैं हम।
वजन बता दीजिए।
आ, ये एक गन्ने का वजन तीन किलो साढ़े तीन किलो रहता है। नॉर्मल किसान का जो वजन रहता है डेढ़ से दो किलो रहता है।
क्योंकि इसमें प्रॉपर हवा पानी
और खाद वगैरह इसमें क्या क्या खाद किस समय पर डालनी चाहिए, कैल्शियम है, डाई है या यूरिया का इस्तेमाल करते हैं या क्या ऑर्गेनिक?
इसमें हम पूर्णतः जैविक जैविक तरीके से हम खाद इस्तेमाल करते हैं। हमने सबसे पहले इसमें गोबर की सड़ी हुई खाद डाली थी, बीघे में तीन ट्रॉली, तीन ट्रॉली के हिसाब से इसमें खाद डाला है। उसके बाद बुवाई के वक्त हमने इसमें ट्राइकोडर्मा के साथ में जै वर्मी कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट डाला है। अब इसमें हम स्प्रे करेंगे सागरिका की। सागरिका की स्प्रे करने के बाद में फिर इसमें जुताई, अब जुताई हो चुकी है, इसकी नलाई हो चुकी है। पानी लगने के बाद में इसमें हम जैविक वर्मी कंपोस्ट के साथ में ट्राइकोडर्मा का इस्तेमाल करके और उसके इक्कीस दिन बाद बवेरिया बेसियाना का इस्तेमाल उसी के साथ करेंगे।
कब तैयार हो जाएगा ये गन्ना कटने के लिए?
ये गन्ना जी लगभग फरवरी में, मार्च में कटने के लिए तैयार हो जाएगा।
इसका बुवाई का समय क्या रहा इसका, कब आपने इसमें बोया है?
ये हमने जी अप्रैल में बोया है, एक अप्रैल को।
तो ये कौन सा वैरायटी कौन सी है गन्ने की भाई?
गन्ने की वैरायटी है जी अठारह।
अच्छा, तो क्या इसका गन्ने का आप इसे मिल पर बेचेंगे या अपने प्रोडक्ट बनाएंगे, क्या करेंगे इस गन्ने?
नहीं जी, हम पिछले पाँच साल से कोई भी अपना गन्ना किसी भी मील पर नहीं देते हैं। हम गन्ने से पंद्रह तरह का गुड़ बनाकर बेचते हैं और तीन तरह की शक्कर बनाकर बेचते हैं। अब।
भाइयों, आपने देखा, सुना और समझा दीपकांत जी ने जो बताया है। इन लोगों के ट्रस्ट द्वारा बहुत सारे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट तैयार किए जा रहे हैं गन्ने की, चाहे आप आइसक्रीम हो या फिर गन्ने की गन्ना मसाला की चटनी हो या और तमाम तरह के प्रोडक्ट ये तैयार कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, देखने में कुछ और होता है, करने में कुछ और होता है। मैं इनके फार्म पर यहाँ आया हुआ हूँ गाँव में और ये चिलचिलाती धूप पड़ रही है, आपको दिख भी रहा होगा। तो वास्तव में ही इन लोगों ने गन्ने के कई मॉडल यहाँ तैयार कर रखे हैं और अपने घर का गन्ना ये लोग मिल पर नहीं बेचते।